माननीय प्रधानमंत्री जी, कल से हम आपके उद्बोधन की प्रतीक्षा में थे। आपने देश को कोरोना वायरस से लड़ने के लिए उत्साहित किया, आपने उत्साह दिया, आपका बहुत धन्यवाद। लेकिन देश आपसे कुछ और भी अपेक्षा रख रहा था। पिछले चार पाँच दिनों से तबलीगी जमात के घिनौने कृत्य, उनके दुष्कर्म पूरे देश के सामने आ रहे हैं। उनके उद्देश्य देश के सामने आ रहे हैं। देश की जगह जगह मस्जिदों से कार्रवाई जो हो रही है, पुलिस के ऊपर पत्थर फेंके जा रहे हैं, पुलिस की गाड़ियाँ जलाई जा रही हैं, डॉक्टर्स की टीम जो उनकी जांच करने जाती है, उनको पत्थर फेंक फेंक करके भगाया जा रहा है, डंडे मार मार करके भगाया जा रहा है। किसी तरह से वो लोग अपनी जान बचा करके भाग रहे हैं। जिन लोगों को क्वारंटाइन किया गया है, वो लोग नर्स के ऊपर, डॉक्टर्स के ऊपर थूक रहे हैं। वो लोग नर्स के साथ में जितनी भी लेडीज़ नर्स हैं, उनके साथ में वो अश्लील हरकतें कर रहे हैं, उनको गालियाँ दे रहे हैं, उनको बुरा भला बोल रहे हैं, उनके साथ में बदतमीज़ी कर रहे हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी, एक चेतावनी तो उनके लिए भी बनती है। आपके वाक्य से आपने अगर दस वाक्य बोले हैं तो कम से कम एक अर्ध वाक्य उनके लिए चेतावनी भरा अवश्य निकालते। आपसे ये भी अपेक्षा थी। आपने देश को जगाए रखा, देश आपके साथ खड़ा है, हमेशा आपके साथ रहेगा। आपकी मंशा पर कोई प्रश्न चिन्ह नहीं है, लेकिन ऐसे लोग कब तक हमारे देश में खुले रूप में तांडव करते रहेंगे? कम से कम कुछ नहीं तो एक चेतावनी तो बनती है। धन्यवाद।